तो फ्रेंड आज हम charging Light के फुल कनेक्शन के बारे में बताएंगे, जो कि आप आसानी से charging Light बना सकते हो। देख सकते हैं यहाँ से चार्ज भी हो जाएगा। तो चलिए वीडियो मैंने इसे कैसे बनाया आगे बताते हैं।
हेलो फ्रेंड, कैसे हो? I hope आप बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे charging Light. तो बिल्कुल डिटेल पूर्वक आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले आपका रोटरी वाला ये स्विच लेना जो कि ऑन ऑफ के लिए, और एक चार्जिंग जैक लेना ये वाला, ठीक है। ये आपको पाँच रुपये में आसानी से मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड। और फ्रेंड हमें लेना है एक एलईडी, जो कि फ्रेंड एक रुपये में हमें ये रजिस्टेंस के साथ में ये हमें एलईडी दे देगा, ठीक है। अब फ्रेंड हमें चौथा सामान लेना है ये वाली एलईडी, जो कि तीन से चार वोल्ट में आसानी से जल जाएगी। ये आपको मार्केट में दस रुपये में आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। फ्रेंड इन तीन चारों चीज़ों से हम बनाएंगे। फ्रेंड ये देख सकते हो डायोड है जो कि जीरो जीरो सेवन का है फ्रेंड, ये आपके चार्जर में आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। मैं चार्जर के अंदर दिखाने की कोशिश करूँगा फ्रेंड। तो जैसा कि आप ये देख सकते हो फ्रेंड, ये वाला चार्जर है, इस चार्जर के अंदर ये वाला डायोड लगा मिल जाएगा आपको, ठीक है, फ्री में ही, ठीक है। तो इन हम चार पांच चीज़ों से मिलाकर हम एक charging Light का कनेक्शन आप लोगों को समझाएंगे बिल्कुल डिटेल पूर्वक, जो कि आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ जाए और आप अपने घर पे आसानी से बना सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले फ्रेंड हमें एलईडी का जो प्लस वाला है, हमारे चार्जिंग के प्लस वाले में हम उसका कनेक्शन करेंगे, ठीक है। फ्रेंड सबसे पहले आप लोगों को चार्जिंग में जो चार ये जो हमारा चार्जिंग जैक है, इसके अंदर हमें चार्जर का पिन लगा के चेक कर लेना कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है, ठीक है, जिसमें हमारे एलईडी ग्लो करेगी फ्रेंड, वहीं पे हमें इसका कनेक्शन कर लेना, ठीक है। तो फ्रेंड ये रेजिस्टेंस हम इसलिए लगाते हैं कि जो हमारी एलईडी है वो ख़राब ना हो, क्योंकि फ्रेंड यहाँ से तीन से चार वोल्ट जाता है तो हमारे एलईडी ख़राब होने का चांस रहता है, इस वजह से हम फ्रेंड रेजिस्टेंस लगाते हैं, ठीक है। फ्रेंड आप वन के का रेजिस्टेंस आसानी से लगा सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड हम कनेक्शन कर लेंगे, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों के समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर नहीं आया तो कमेंट में आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड हम कनेक्शन कर लेंगे। अब कनेक्शन करने के बाद अब फ्रेंड इसमें हम तो चलिए फ्रेंड अब हम बैटरी का कनेक्शन कर लेते हैं, ठीक फ्रेंड। वीडियो आप लोगों को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखनी है, जब भी आप charging Light का फुल कनेक्शन आप करना सीख पाओगे, ठीक है। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से हमें कर लेना है जो चार्जिंग जैक से। तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम बैटरी का कनेक्शन कर लेते हैं फ्रेंड। ये वाली बैटरी आपको मार्केट में पचास से चालीस रुपये के अंदर में ये मिल जाएगी, ठीक है। ये अट्ठारह छः सौ पचास की लिथियम बैटरी जो कि बाईस सौ एम एच की है फ्रेंड, बहुत ही पावरफुल, इसका अच्छा खासा बैकअप होता है। तो इसका कनेक्शन हम इसके अंदर करेंगे, ठीक है। तो जो हमारे चार्जिंग जैक का प्लस था उसके हम प्लस में अपने बैटरी का प्लस लगाएंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे सोल्डिंग कर लेंगे, जैसा कि आप ये देख सकते हो फ्रेंड। आपको जहाँ से समझ में ना आए आप कमेंट में पूछ लेना, ठीक है। अब फ्रेंड इसके माइनस वाला हिस्से को अभी हम सोल्डिंग नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि फ्रेंड यहाँ पे हम डायोड लगाएंगे, जो कि डायोड हम इसलिए लगाते हैं कि हमारे बैटरी का जो चार्ज है वो हमारे चार्जर के अंदर ना जाए, ठीक है। उधर से हमारी बैटरी चार्ज हो जाए लेकिन हमारे बैटरी का चार्जर जो चार्ज है वो हमारे चार्जर के अंदर ना जाए, इस वजह से हम इसको लगाते हैं, ठीक है।
तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड हम इसमें फ्रेंड मैथोड और कैथोड होता है, तो जो इसकी सिल्वर वाली पट्टी है आपको मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। सिल्वर वाली जो पट्टी है इसकी ये उस साइड रहेगी, ठीक है। इधर से हमारा जो करंट है इधर से उधर जा सकता है, लेकिन उधर से इधर नहीं आएगा, ठीक है। तो हमारी बैटरी चार्ज हो जाएगी, वापस हमारे चार्जर में नहीं जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम कर लेंगे। तो यहाँ तक कनेक्शन आप लोगों के समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हो, स्क्रीन शॉट ले सकते हो, ठीक है। फ्रेंड यहाँ तो बैटरी का कनेक्शन हो चुका है। अब चलिए हम थोड़ा बैटरी को चेक कर लेते हैं कि हमारी बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं हो रही है। तो फ्रेंड आपको हम दिखाएंगे चार्ज करके। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड हम इसके अंदर लगा देते हैं अपने मोबाइल का चार्जर। तो फ्रेंड ये देख सकते हो हमारी एलईडी ग्लो कर रही है, तो हमारी बैटरी अच्छे से चार्ज हो रही है। तो चलिए फ्रेंड हम मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं कि हमारी बैटरी की रीडिंग बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है, या हमारी बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं हो रही, ठीक है। तो मैं डीसी पे सेट कर दिया हूँ और ये देख सकते हो फ्रेंड चार्ज में लगा रखा हूँ। और चार्ज में लगाने के बाद फ्रेंड ये यहाँ पर मैं लगाऊंगा तो ये देख सकते हो फ्रेंड तीन वोल्ट अट्ठाईस परसेंट चार्ज है। तो ये उनतीस हो गया फ्रेंड, ये तीस हो गया, इकतीस हो गया फ्रेंड। तो हमारी बैटरी चार्ज हो रही है, ठीक है। तो यहाँ तक कनेक्शन आप लोगों के समझ में आ गया होगा, अगर नहीं है तो आप कमेंट में पूछ लेना, ठीक है। फ्रेंड एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड हम इसके एलईडी का कनेक्शन करते हैं। जो ये वाली एलईडी मैंने आपको दिखाई थी, ये आपको मार्केट में दस रुपये में आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। इसके जगह फ्रेंड आप कोई सी भी एलईडी लगा सकते हो, ठीक है, जो कि बैटरी से जल जाए, ठीक है। ये वाला रोटरी ग्लो फ्रेंड आपको दस रुपये में आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए इसका कनेक्शन हम करते हैं। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड हम यहाँ पे कनेक्शन कर लेंगे। फ्रेंड इससे हम चाहे तो अपने एलईडी को जितनी देर तक जितनी कम ज़्यादा जला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ दोनों वायर को हम यहाँ पे सोल्डिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड ये देख सकते हो दोनों की सोल्डिंग हमने कर दी है अच्छी तरीके से। अब इसका कनेक्शन फ्रेंड आपको बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने दोनों वायर को लगा दिया। अब हमारे जो एलईडी का प्लस वाला हिस्सा है, जो हमारा प्लस वाला वायर है, बैटरी के प्लस वाले में हम इसका कनेक्शन डायरेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड हम कनेक्शन कर लेंगे। तो मैं थोड़ा इसे अच्छे तरीके से करने की कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड ये देख सकते हो इसका सोल्डिंग हो चुका है अच्छी तरीके से। अब फ्रेंड इसका जो माइनस वाला वायर रह गया है इसको हम स्विच से करेंगे कुछ इस तरीके से, जैसा कि मैं आप लोग करके दिखा रहा हूँ। तो जो हमारा माइनस था, माइनस वाले को हम इसके जो हमारा रोटरी स्विच है ऑन ऑफ, इसमें हम एक वायर लगा देंगे कुछ इस तरीके से।
यहाँ पे कुछ इस तरीके से फ्रेंड इसका कनेक्शन हम सही से कर लेंगे, जो कि वायर छूटे नहीं, ठीक है। अब फ्रेंड इसका जो रेड वाला वायर बचा है, जो हमारे रोटरी स्विच ऑफ से आया है, ये ऑन ऑफ से, इसका कनेक्शन फ्रेंड हम इसके बैटरी के माइनस वाले में करेंगे। तो चलिए इसका कनेक्शन हम कर लेते हैं। तो जो हमारे बैटरी का माइनस आया हुआ है ब्लैक वाला वायर, इसमें हम इसका करेंगे। तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ से हमने ऑन कर रखा है, तो इसको हम बंद कर लेंगे। बंद करने के बाद फ्रेंड इसका हम कनेक्शन करेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड यहाँ से नहीं जल रहा है क्योंकि यहाँ से बंद हो चुका है। तो चलिए इसकी सोल्डिंग हम कर लेते हैं। तो फ्रेंड ये देख सकते हो इसकी सोल्डिंग होगी। तो चलिए हम जला के देखते हैं कि हमारा जो कनेक्शन सही हुआ है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ से मैं ऑन करूँगा। तो फ्रेंड ये देख सकते हो मैंने ऑन किया तो यहाँ से ये हमारी एलईडी अच्छी खासी ग्लो कर रही है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको और तेज़ करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड ये देख सकते हो इसकी ब्राइटनेस बहुत ही अच्छी खासी ब्राइटनेस है फ्रेंड। ये कैमरे की वजह से फ्रेंड थोड़ा सा आप लोगों को धुंधला दिख रहा होगा, लेकिन फ्रेंड बिल्कुल रोशनी इसकी बहुत ही तेज़ है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको कम कर लेता हूँ थोड़ा। तो फ्रेंड ये मैंने पूरा इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है। अब फ्रेंड बंद करने के बाद में एक चीज़ आप लोगों को दिखा दूँ। अब इसको मैं चार्ज करके देखता हूँ फ्रेंड कि हमारा चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा है, ठीक है। क्योंकि फ्रेंड जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ आप लोगों को बिल्कुल बारीकी से समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, कोई कि आपको डाउट रह ना जाए, ठीक है। तो देख सकते हो ये चार्ज हो रहा है, ठीक है। एक बार फिर हम मल्टीमीटर के द्वारा देखेंगे कि हमारी बैटरी चार्ज हो रही है नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये मल्टीमीटर देख सकते हो फ्रेंड मैंने डीसी पे सेट कर रखा है और ये मैं बैटरी के दोनों टर्मिनल में अच्छी तरीके से लगाऊंगा, जो कि आप लोगों को भी पता चल जाए चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड ये देख सकते हो तीन वोल्ट छत्तीस परसेंट दिखा रहा चार्ज। तो ये देख सकते हो सैंतीस हो गया, अड़तीस हो गया फ्रेंड। तो हमारी बैटरी चार्ज हो रही है, ठीक है। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से हम अपने घर पे बना सकते हैं charging Light, ठीक है। अगर आपने वीडियो ध्यानपूर्वक देखी है तो फ्रेंड मैं गारंटी से कह रहा हूँ कि आप अपने घर पे charging Light बना सकते हो। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को।